हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? आज मैं बनाने जा रही हूँ एक बिरयानी, वो भी हम pressure cooker Main बनाएंगे। ये खाने में बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी है और ये झटपट बनने वाली रेसिपी, क्योंकि हमें इसे बनाने में सिर्फ 20 से 25 मिनट लगेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे इस तरह से बनाया, आप देख सकते हैं हमारे Rice भी जिस तरह से खुले खुले बने हैं, एक दूसरे के साथ बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं। तो जैसे जैसे मैं आपको बोलूँगी उसी तरह से आप इसे बनाने के लिए फॉलो कीजिए। तो यहाँ पे हमने लिया है pressure cooker. यहाँ पे हमने इसमें डाला है 4 से 5 tbsp भर के ऑयल और 2 प्याज हमने लिए हैं, इसे हमने लंबा लंबा काटा है। इसे हम गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे हमने इसे भुनना है। ये गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, हम इसे डिश आउट करेंगे। यहाँ पे हमने बॉयल एग लिए हैं, इसे हमने एक फोर्क की हेल्प से लेके इसे इस तरह से पोक करना है ताकि इसमें छोटे-छोटे होल हो जाए और जब हम अंडा फ्राई करेंगे तो इसके ऊपर बबल्स नहीं आएंगे। अब हम इस अंडे को इसमें ऐड करेंगे ऑयल में। आधा teaspoon kashmiri red chilli powder अच्छा कलर देने के लिए। अब हम इसे डिश आउट करेंगे 1 मिनट के बाद। यहाँ पे हमने डाला है एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी, एक दो इलायची, चक्री फूल 1, लौंग 3 और काली मिर्च 8 से 10। इसे भी हम भुनेंगे 1 मिनट तक। 1 टीस्पून हमने अदरक लहसुन का लिया है, इसे भी हम भुनेंगे। आधा टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 2 tomato हमने लिए हैं, इसे भी हम इसमें अच्छे से भुनेंगे। हमने यहाँ पे घर का बना हुआ बिरयानी मसाला लिया है, आपके पास जो भी बिरयानी मसाला है उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 tbsp भर के 2 tbsp दही हमने ली है, इसे भी हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। हमें इसे भी अच्छे से भुनना है। थोड़ा सा पुदीना, थोड़ा सा हरा धनिया, 1 टीस्पून नमक। 2 कप हमने Rice लिए हैं, तो हम यहाँ पे 2 और आधा कप पानी ऐड करेंगे। बॉईल किए हुए अंडे हम इसमें ऐड करेंगे, थोड़ा सा प्याज। और यहाँ पे हमने Rice को वॉश किया था, 2 कप Rice है, इसे हमने वॉश करके 15 मिनट तक सोक करने रखा था। 15 मिनट से ज़्यादा हमने सोक नहीं करने हैं Rice. बचे हुए अंडे भी इसमें ऐड करेंगे।
हरी मिर्च हमने ली है, इसे हमने कट नहीं लगाया है। थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ा सा पुदीना इसमें हम ऐड करेंगे और बचे हुए फ्राई Onion हम इसमें ऐड करेंगे। pressure cooker की लीड बंद करके इसे हम हाई फ्लेम पे एक विसल आने तक कुक करेंगे। उसके बाद में हमने गैस की फ्लेम लो करनी है और दो मिनट तक हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे।
pressure cooker ठंडा होने के बाद हम इसे ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं हमारे Rice बन चुके हैं। Well guys, thanks for watching, bye, see you.